हेलो दोस्तों, दिल की गहराई से आप लोग का बहुत बहुत स्वागत है, क्योंकि आप अपना कीमती वक्त निकाल कर आते हैं वीडियो देखने के लिए। मैं कोशिश करता हूं कि इस चैनल पे केवल अच्छे स्टॉक्स बताऊं जिसमें सब लोगों को बहुत अच्छे अच्छे प्रॉफिट देखने को मिले और कोई भी ऐसा फालतू स्टॉक ना बताऊं जिनसे टाइम पास या किसी को नुकसान हो। तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा ताकि ये सारी इन्फॉर्मेशन मैं आप तक पहुँचा पाऊँ। और आज है संडे, तो आज मैं बहुत सारे स्टॉक्स के ऊपर डिस्कस करने वाला हूँ। मतलब टोटल टेन स्टॉक्स रहेंगे, टेन या उससे ज़्यादा भी रहेंगे, काउंट नहीं किया मैंने, तो जितना हो सकता है पॉसिबल मैं आपको बताने की कोशिश करूँगा। टेन रहेंगे, फिफ्टीन रहेंगे। तो देखो पाँच मिनट का वीडियो रहता है यहाँ पर, और इसमें से मैं आपको दस या पंद्रह स्टॉक्स के बारे में मैं अपनी राय बताने की कोशिश करूँगा कि क्या करना है क्या नहीं करना है, क्योंकि डेली तो स्टॉक्स के बारे में डिस्कस किया जाता है, लेकिन संडे है तो आज एक रिवीजन होगा कि भाई वो स्टॉक मूवमेंट उसका अप है या डाउन है, तो करना क्या चाहिए, प्रॉफिट बुक कर लेना चाहिए, निकल कर चले जाना चाहिए, तो क्या करना चाहिए वो मैं आपको यहाँ बताने वाला हूँ। चलिए स्टार्ट करते हैं। जैसे सबसे पहले स्टार्ट करेंगे बजाज फाइनेंस से। देखो बजाज फाइनेंस का टारगेट दिया गया है 8200 का, 8200 का, और ये एक साल का टारगेट दिया गया है। तो अगर आपके पास पेशेंस है, देखो स्टॉक अच्छा है, सबको पता है, दुनिया को पता है, स्टॉक आपको नुकसान भी नहीं देने वाला लंबे समय में, सबको पता है, लेकिन प्रॉफिट भी धीरे धीरे आपको देने वाला। तो आप देख लीजिए, अगर आपको इतना एक्सेप्टेबल है धीरे धीरे तो आप होल्ड कर सकते हैं। टाटा मोटर, देखो टाटा मोटर मैं आपको बोलूँगा कि नहीं, ये स्टॉक हमें नहीं खरीदना चाहिए, ठीक है, मेरे हिसाब से नहीं खरीदना चाहिए, बुरा मत मानिएगा। देखो सबका अपना अपना चॉइस होता है। ऑटो सेक्टर में हमें किसी भी स्टॉक को नहीं खरीदना है, थोड़ा दूर रहना है हमें। उसके साथ साथ राजश्री पॉलीपैक जो मैंने आपको बताया था, इसका रिजल्ट भी बहुत अच्छा आया था और स्टॉक भी काफ़ी अच्छा प्रॉफिट दे, दे रहा था। A S M G S M group में जाने की वजह से स्टॉक्स में थोड़ी सी प्रॉफिट नजर आ रही है, लेकिन हाँ लॉन्ग लॉन्ग टर्म के लिए हमें होल्डिंग करना है, कोई टेंशन वाली बात नहीं है। वैभव ग्लोबल, देखो मैं आपको बता दूं कि भाई वैभव ग्लोबल में नुकसान तो हो रहा है, लेकिन आपने देखा कि पिछले पाँच दिनों में किस तरीके से स्टॉक दौड़ना भी स्टार्ट कर दिया था, तो हमें बेचना नहीं है। जो बड़े बड़े प्लेयर है ना मार्केट में, वो भी ऐसे गिरे हुए स्टॉक्स में पैसा लगाने की कोशिश कर रहे हैं। और जिस तरीके से ये कंपनी मतलब लग्जरियस आइटम के लिए काम करता है, पूरे वर्ल्ड में काम करता है, केवल इंडिया में नहीं, तो ये आने वाले दिनों में काम करेगा ही करेगा। जिस तरीके से मैं आपको बता दूं कि लगभग रशिया में और यूक्रेन में वार हुआ, उसकी वजह से आप देखिएगा रशिया में कितना महंगाई बढ़ चुका, पाकिस्तान की तो हालत ख़राब, चार सौ पाँच सौ रुपये किलो टमाटर मिल रहा है, प्याज मिल रहा है, सोचो इतना महंगा। तो ये क्या है, महंगाई है। रशिया में देखिएगा तो 18% महंगाई बढ़ चुकी है, अमेरिका देख लीजिए डेली डेली महंगाई बढ़ रहा है। तो जितना ज़्यादा महंगाई बढ़ाया जाएगा, ये जो ज्वेलरी वाला आइटम होता है ना, यहाँ से लोग थोड़ा बहुत एक कदम पीछे उड़ जाते हैं, वो नेसेसरी की तरफ चले जाते हैं। मतलब ब्रेड हो गया, वेजिटेबल हो गया, खाने पीने वाली चीज़ों के ऊपर ध्यान देते हैं और ऐसे ज्वेलरी वाले आइटम को थोड़ा इग्नोर करते हैं। और जब सब कुछ अच्छा हो जाता है, सेविंग होता है, तो ऐसे स्टॉक्स में इंक्री इंक्रीमेंट देखने को मिलता है, क्योंकि लोग ज्वेलरी खरीदना स्टार्ट करते हैं। उसके साथ साथ इन्फ्लेम अप्लायंस जो मैंने आपको बताया था, तो ये स्टॉक में देखिएगा बहुत बड़ी रैली देखने को मिली, लेकिन लास्ट वर्किंग डे में देखिए थोड़ी बहुत गिरावट देखने को मिला आठ से नौ परसेंट का। मैं आपको बोलूँगा टेंशन ना लीजिए, थोड़ी बहुत गिरावट देखने को मिली है आठ से नौ परसेंट का, कोई टेंशन वाली बात नहीं है, चलेगा, दौड़ेगा दौड़ेगा दौड़ेगा, बहुत दम है, दौड़ेगा और अच्छा अच्छा खासा आपको रिटर्न भी निकाल के देगा।
उसके साथ साथ देखिए अपोलो पाइप, अपोलो पाइप को हमें होल्ड करना है, अच्छा है, कोई टेंशन वाली बात नहीं है। T C N S clothing मैंने आपको बहुत पहले बताया था और शायद पहले गिरा भी था, और गिरने के बाद मतलब देखिए अभी तो रिकवर करना स्टार्ट कर रहा है। तो ये स्टॉक को मैं आपको बोलूँगा कि थोड़ा बहुत खरीद के अपने पोर्टफोलियो में छोड़ दीजिएगा, नॉर्मल है, कोई बहुत बड़ा खास नहीं है, लेकिन नॉर्मल ठीक है। लेकिन उसके साथ साथ रामा स्टील ट्यूब मैं आपको बताऊंगा ये स्टॉक्स में थोड़ी बहुत प्रॉफिट बुकिंग चल रही है, क्योंकि स्टॉक बहुत बहुत भागा और स्टॉक सब डिवीजन भी हो चुका है, इस वजह से स्टॉक्स में थोड़ी बहुत प्रॉफिट बुकिंग जरूरी है। और आप यहाँ पर देखिएगा तो कई बार प्रॉफिट बुकिंग भी देखने को मिला है चार्ट में, देखिए देखिए यहाँ पर भी, यहाँ पर भी, यहाँ पर भी, तो इसी, इसी तरीके से यहाँ पर भी आपको एक प्रॉफिट बुकिंग देखने को मिलेगा। बाकी लंबे समय के लिए स्टॉक ठीक है, कोई प्रॉब्लम वाली बात नहीं है। Vinyl Chemicals में ये स्टॉक बहुत ज़्यादा बहुत ज़्यादा प्रॉफिट दे चुका है, मुझे लगता है कुछ दिन और मतलब कुछ हफ्ते की बात है, उसके बाद मुझे लगता है कि इसमें एक प्रॉफिट बुकिंग देखने को मिल सकती है कुछ हफ्ते में, ठीक है। जिसने पैसा बनाया बहुत मोटा बनाया स्टॉक, आपको बहुत पहले बताया गया था। उसके साथ साथ देख लीजिए कि टाटा टेली सर्विस भी बहुत ज़्यादा भाग रहा है, ठीक है, लेकिन हमें टाटा टेली सर्विस को इग्नोर करना है, नहीं खरीदना है। ट्राइडेंट जैसे स्टॉक्स में भी तेज़ी देखने को मिल रही है, कुछ इंटरनल खबर होगा जो अभी तक मतलब ऑफिशियली आया नहीं है, लेकिन फिर भी मैं आपको बोलूँगा ट्राइडेंट एक नॉर्मल और बड़ी कंपनी है, इसमें खरीदते भी हो तो कोई बड़ा रिटर्न की गुंजाइश नहीं है, छोटा छोटा रिटर्न। विप्रो, हाँ, विप्रो मैं आपको बता दूँ कि भाई मार्च अप्रैल तक IT sector चलना स्टार्ट कर देंगे। उसके साथ साथ प्रकाश पाइप, प्रकाश पाइप भी देखिए धीरे धीरे चल रहा है, होल्ड कीजिएगा। और उसके साथ साथ अगर मैं आपको बता दूं दीपक नाइट्रेट को होल्ड कीजिएगा, बेस्ट ऑफ लाइफ गिर रहा है लेकिन उसको भी होल्ड कीजिएगा। बहुत सारे एफ एल इंडिया है उसको होल्ड कीजिएगा, और भी बहुत सारे स्टॉक हैं आपके मन में तो आप मुझे कमेंट कीजिए, मैं आपको इस वीडियो में जितने लोग कमेंट करेंगे मैं सबको रिप्लाई दूंगा। देखिए मैं आपको ये नहीं बोल रहा हूँ कि आप लाइक लाइक कीजिए, नहीं नहीं नहीं, मैं आपको ये नहीं बोल रहा हूँ कि आप चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, आप कमेंट कीजिए ताकि मैं आपके क्वेश्चंस का आंसर दे पाऊँ। वहाँ पर भी मैं आपको बताऊंगा होल्ड करना क्या करना है, क्योंकि बहुत सारे स्टॉक छूट चुके होंगे, मुझे पता है यहाँ पर, इस वजह से।